Hello friends, welcome to my channel, this is Vasi. चलिए देखते हैं कल मार्केट का मोमेंटम कर सकता है, कौन सा स्टॉक हम ट्रेड कर सकता है, उसके पीछे का लॉजिक क्या है। पहले हम लोग वीकली एनालिसिस करते हैं, फिर उसके बाद डेली या फिर 15 मिनट्स में देखेंगे एक्जैक्टली कहाँ पे ट्रेड कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा प्राइस एक्शन कंटिन्यूसली मार्केट बना रहा है। अगर आप लोग देखोगे यहाँ से ब्रेकआउट दिया, नीचे गया, फिर कहीं ना कहीं एरिया में सपोर्ट लिया, फिर एक अच्छा मोमेंटम दिया। ऑल टाइम हाई के आसपास एक्सपेक्टेड था मार्केट थोड़ा सा वेट करेगा, हॉल्ट करेगा। इसके लिए मैंने लास्ट पंद्रह बीस दिन पहले मैंने ये पॉइंट बताया था, थोड़ा सा मार्केट वेट कर सकता है नेक्स्ट, मतलब ये continue month onwards market trending रह सकता है। तो अभी भी एक्सपेक्टेड है कि मार्केट ट्रेंडिंग रह सकता है। अगर वीकली चार्ट्स में देखेंगे पिक्चर परफेक्ट एरिया पे ऑल टाइम हाई के आसपास तीन कैंडल बना चुका है, which is not a bullish but एक uh, मतलब साइडवेज टाइप कैंडल बनाया है। तो कंटिन्यूसली मार्केट इसी रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है। तो वीकली चार्ट के अंदर ये कंटिन्यूसली बुलिश पैटर्न ही दिख रहा है। तो यहाँ पे हम लोग को अच्छे लेवल अगर मिला तो हम लोग बाइंग करेंगे। जब भी हम लोग बाइंग के लिए प्लान करते हैं तो नो डाउट जो प्रीवियस टाइम पे सेलर रहते हैं, जो भी स्विंग बनाता है उसके ऊपर अगर निकल गया तो हम लोग इमीडिएटली बाइंग का प्लान कर सकते हैं। अभी दैट मीन्स अभी करंट लेवल पे कहीं ना कहीं मार्केट को निकलना है, क्योंकि जिस तरीके से आप देख रहे हो क्लोजिंग बहुत बड़े लेवल पे नहीं हुआ है। क्लोजिंग समवेयर अराउंड इसी रेंज के आसपास हो रहा है, जो कि 44,000 से लेकर 44,100 200 इसी रेंज के अंदर हो गया है दो से तीन वीक इसी रेंज पे। तो मोमेंटम मिलेगा तो एक सरप्राइज मोमेंटम मिल सकता है। तो हम लोग वेट करते हैं किस तरीके से मार्केट ओपन होता है। तो चलिए 15 मिनट्स में डेली चार्ट्स में देखते हैं कहाँ पे मार्केट दिख रहा है। अगर डेली चार्ट्स में देखेंगे थोड़ा सा ये देखिए सेलिंग ऑलवेज फास्ट सेलिंग यहाँ पे इतना खास मतलब इतना फास्ट या स्पीडीली मार्केट नीचे की तरफ आ नहीं रहा है। लास्ट टाइम भी ये हुआ था, यहाँ पे मार्केट तीन चार दिन वेट किया फिर ऊपर की तरफ निकल गया। तो जब भी सेलिंग आता है इट्स ऑलवेज फास्ट। तो कल के दिन मार्केट के पास एक ही चांसेस है, क्योंकि इनसाइड कैंडल बनाया है, बहुत ही अच्छा इनसाइड कैंडल बनाया है। इसके नीचे अगर निकलता है तो इमीडिएटली हम लोग सेलिंग के लिए प्लान करेंगे, दैट टू टारगेट भी, क्योंकि कल अगर निकलता है तो हो सकता है कल एक बड़ा कैंडल बना दे, सो दैट क्या होगा यहाँ पे फिर हम लोग को सेलिंग फास्ट होते हुए दिखेगा। अगर कल रिवर्सल होना होगा तो इंटरेस्टिंग रहेगा, क्योंकि तीन चार दिन से अगर आप लोग देख रहे होंगे बहुत सारे लोग अगर सेलिंग भी किए होंगे, स्टॉप लॉस ट्रेल करते आ रहे होंगे, अगर ये ब्रेक करता है तो बड़ा मोमेंटम आ सकता है। तो अभी अगर डेली चार्ट्स के अंदर देखेंगे इंटरेस्टिंग ये है, अभी एक इनसाइड कैंडल बना है, कौन से साइड ब्रेक करता है, फर्स्ट ब्रेकआउट हम लोग को पता चलेगा। ये बेबी कैंडल का अगर ब्रेकआउट ऊपर की तरफ दे रहा है हम लोग बाइंग प्लान करेंगे, नीचे की तरफ दे रहा है सेलिंग प्लान करेंगे। उसके बाद फिर उसके फ्लो में निकलना चाहिए, इसके नीचे ब्रेकडाउन होना चाहिए या फिर ऊपर की तरफ ब्रेकआउट दे रहा है ब्रेक ब्रेकआउट होना चाहिए। मार्केट अभी भी बुलिश दिख रहा है, लेकिन हो सकता है कि नहीं प्रॉफिट बुकिंग आ जाए या फिर यहाँ से नीचे आ जाए। तो दोनों साइड हम लोग प्लान करेंगे। तो हमारे पास लेवल कौन से होने वाले हैं, कौन से लेवल आने के बाद हम लोग सेलिंग या बाय करेंगे। आपको एक पॉइंट बताया था, आप याद होगा, अगर मार्केट गैप अप खुलेगा तो मैं ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं हूँ ट्रेड करने के लिए। फ्राइडे के दिन मैंने आपको बताया था, इससे ज़्यादा कंफ्यूजिंग मार्केट और हो नहीं सकता। मार्केट में यहाँ पे कैंडल बनाए, क्योंकि क्या होता है मार्केट अगर साफ सेलिंग हुआ है, मार्केट ऊपर खुला, यहाँ पे रेजिस्टेंस है, यहाँ पे सपोर्ट बन जाएगा। ये दोनों लेवल पे मार्केट घूम घूमता रहा और बहुत सारे लोगों का ऐसे हिट हुआ होगा। जितने लोग इमेजिन करो कि नहीं अगर मोमेंटम में या फिर स्विंग में यहाँ पे ट्रेड लिए, यहाँ पे अगर निकाले नहीं होंगे, या फिर ऊपर गया यहाँ पे सेल किया होंगे और यहाँ पे निकाले नहीं होंगे तो लॉसेस हुआ होगा। क्योंकि ट्रेंडिंग तभी मिलता है जब ना एक साइड में, जैसे यहाँ से इसके ऊपर हम लोग को ट्रेंडिंग मिलेगा या फिर इसके नीचे, ये बीच में मार्केट कंफ्यूज करेगा। इसके लिए मैंने बताया था मार्केट अगर गैप अप खुला तो इग्नोर कर देंगे, ज़्यादा क्वांटिटी में ट्रेड में इंटरेस्टेड नहीं हूँ, लेकिन फ्लैट खुला इस लेवल के आसपास खुला तो हम लोग इंटरेस्टेड हो सकते हैं, या फिर गैप डाउन खुले तब हम लोग इंटरेस्टेड हो सकते हैं। तो अभी करंट लेवल पर क्या प्लान हो सकता है, सिंपल 44,000 आपको मैंने तभी बताया था, मेरे पास कुछ कॉल शॉर्ट में है और मैं 44,150 या 200 के आसपास स्टॉप लॉस रखा हूँ। अगर यहाँ पे आता है तो मैं इसको निकाल दूंगा, अदरवाइज मेरे लिए मार्केट थोड़ा सा स्मॉलर टाइम फ्रेम में थोड़ा स्लो एंड स्टडी नीचे की तरफ ये जा रहा है। करंट लेवल पे यहाँ से सेलिंग आया और आपको दिख रहा होगा 44,100 से लेकर 150 एक डिमांड, मतलब in the sense supply zone है, इस एरिया के आसपास से सेलिंग हैपनिंग हुआ है। हम लोग सेल कब करेंगे, इमेजिन करो 850 में हम लोग को मिले, इसके नीचे मिले, या फिर इनसाइड कैंडल ब्रेकडाउन हो, या फिर 43,750, ये सारे लेवल हम लोग के लिए सेलिंग रहेगा। और स्टॉप लॉस 44,000 या फिर 43,950, सौ रुपये का एसएल रहेगा और टारगेट थोड़ा सा 300-400 रुपये या 500 रुपये का रखना अगर मार्केट गैप डाउन खुल के नीचे जाता है। अगर मार्केट गैप अप खुलता है तो कौन से लेवल पे खुल रहा है, क्या ये 100 या 150 या 200 इस लेवल पे अगर खुल गया 100, 150, 200 के अंदर, तो हम लोग को एक बड़ा मार्केट देखने मिलेगा। और टारगेट कहाँ तक रहेगा, थोड़ा सा बड़ा टारगेट होना चाहिए और चांसेस आर वेरी हाई, क्योंकि ये सारे स्विंग आप देख रहे हो टच कर रहे हैं और यहाँ से नीचे की तरफ ये फ्लैट होते आ रहा है। मोमेंटम तब मिलेगा इसके नीचे आ जाए, फ्लैट खुला इसके नीचे आ गया या गैप डाउन खुला तो हम लोग को बड़ा मोमेंटम इसके नीचे मिलेगा, या फिर समवेयर अराउंड इस एरिया में ओपन हो जाए। अगर इस एरिया में ओपन होता है, पहला एक दो मिनट कैंडल हो सकता है थोड़ा सा वोलेटाइल हो जाए, लेकिन यहाँ से जब निकलेगा टारगेट थोड़ा सा हो सकता है कि नहीं कल के दिन भी हम लोग को 44,400 या फिर 500 एक बड़ा टारगेट देखने के लिए मिले। तो जब भी मैं बोलता हूँ बड़ा target, that doesn't mean that कि नहीं पूरा पैसा लाके यहाँ पे लगा दो, हमेशा रिस्क टू रिवॉर्ड फॉलो करना। हो सकता है कि नहीं मार्केट यहाँ पे खुला और पाँच दस मिनट यहाँ पे साइडवेज गया और ऊपर ब्रेकआउट दे रहा है, यहाँ पे हम लोगों ने बाई किया। अगर हम लोग सौ रुपये का एसएल रखे हैं और दो सौ रुपये का टारगेट रखे हैं इनटू योर क्वांटिटी साइज, और क्वांटिटी साइज क्या होना चाहिए, क्वांटिटी जस्टिफाई होना चाहिए कि नहीं जैसे नेक्स्ट ट्वेंटी थर्टी ट्रेड आप ले पाओ। अगर कल लॉसेस भी चला जाता है, क्योंकि हम लोग भगवान नहीं है, हम लोग बस प्राइस को रीड कर रहे हैं, अगर लॉसेस भी चला जाता है तो भी हम लोग और दस पंद्रह बीस ट्रेड अगर लेने के लिए हमारे पास कैपेसिटी है तो फिर हमको कोई इफेक्ट नहीं हो रहा है इरेस्पेक्टिव ऑफ मार्केट। लेकिन अगर कल मोमेंटम करता है, हो सकता है वन इस टू टू या वन इस टू थ्री के जगह हम लोग वन इस टू फोर, सौ दो सौ पॉइंट के जगह हम लोग सोचे कि नहीं चलो चार सौ पॉइंट के लिए वेट करते हैं या फिर इसको पोजिशनल रख लेते हैं। क्योंकि आप खुद सोचिए मार्केट अभी पैटर्न क्या बना रहा है, यहाँ पे ब्रेकडाउन हुआ फिफ्टीन मिनट चार्ट्स में, आप अगर ध्यान से देखोगे ब्रेकडाउन हुआ, हम लोगों ने सेलिंग के लिए प्लान किया, बहुत अच्छा मोमेंटम दिया, ठीक है। नेक्स्ट टाइम ट्राई किया फिर आया तो कोई इशू नहीं है क्योंकि ये एरिया में सेलिंग हुआ था, एक पहले ये सपोर्ट हुआ करता था, फिर नीचे आया ये रेजिस्टेंस बन गया, परफेक्ट है। मार्केट ऊपर जाने का कोशिश किया, फिर से साफ सेलिंग हुआ, that means price action confirm है, सेलिंग के लिए जा रहा है, ये प्रीवियस स्विंग के नीचे क्लोज दिया।
फिर मार्केट समय अराउंड गैप अप खुला, दैट मीन्स कहीं ना कहीं बायर है, मार्केट ऊपर जाने की कोशिश किया, लेकिन जहां से ये साफ सेलिंग हुआ था इसी लेवल के आसपास से सेलिंग हैपनिंग हो रहा है, फिर नीचे आया। अगर यहाँ से सेलर स्ट्रांग है तो नो डाउट खुलेगा ही समय अराउंड 44,000 के नीचे या 43,900, 800 ये लेवल पे खुला तो हमको कंफर्म हो गया सेलर एक्टिव है, तो नया लो के लिए ट्रेड करें। नया लो इन द सेंस 43,700 के नीचे, अगर इसके नीचे ट्रेड कर रहे हैं, सेलिंग हुआ नहीं है, फास्ट हैपनिंग नहीं हो रहा है, तो एक बड़ा टारगेट 43,500 के लिए प्लान कर सकते हैं। कब मार्केट जब 44,000 के नीचे कहीं पे खुले, अगर मार्केट इमेजिन करो 44,100, 200 ये लेवल पे खुल गया तो आपको नहीं लगता यहाँ पे सेलर ने ट्राई किया, यहाँ पे भी सेलर ने ट्राई किया, सेलर यहाँ पे भी ट्राई किया और सेलर यहाँ पे, तो सेलर का जो सेलिंग पॉइंट है वो बहुत पास में है, समवेयर अराउंड 44,100 से लेकर 200 पॉइंट के बीच में सेलर्स एक्टिव हो रहे हैं। और कल अगर इमेजिन करो अभी सेलर कंफर्टेबली बैठे हुए हैं कि नहीं, हाँ market continuously slow and steady नीचे जा रहा है, कभी प्रीवियस स्विंग ब्रेक आउट नहीं हुआ है, तो उन लोगों के लिए स्टॉप लॉस प्लेस यहाँ पे होगा, यहाँ पे होगा कुछ लोगों के लिए, या फिर 44,100 ये सारे लेवल पे स्टॉप लॉस प्लेस होंगे। मार्केट अगर गैप अप खुला, जितने लोग सेलिंग के लिए बैठे होंगे, जैसे मैं बैठा हूँ, तो हो सकता है कि नहीं खुलते साथ मैं ये सोचूं थोड़ा सा भी यहाँ से बुलिश पैटर्न बनाया तो मैं एग्जिट करूंगा, एग्जिट मीन्स सेलिंग था बाय करूंगा, दैट मीन्स यहाँ से बाइंग मोमेंटम स्टार्ट हो जाएगा। और ये कहाँ तक जा सकता है, ये गैप है, गैप फिल करेगा और इसके ऊपर निकल जाएगा। सो दैट क्या होगा, लोगों को एंट्री करने का चांस ना दे, क्योंकि जब भी मार्केट ऊपर जाता है एंट्री करने का चांस नहीं देता। आपको पता होगा लास्ट टाइम हम लोगों ने यहाँ पे डिस्कशन किए थे, मार्केट फ्लैट खुलेगा तो हम लोग बाई करेंगे, बहुत बड़ा कैंडल बना दिया, मल्टीपल इनसाइड कैंडल बना, ब्रेकआउट दिया, इंट्राडे में मूव कर गया। नेक्स्ट टाइम लोगों ने ये सोचा होगा बहुत अच्छा क्लोजिंग दिया है बाई करेंगे, लेकिन खुल गया ऊपर, और यहाँ पे इतने लोग बाई किए होंगे फंस गए होंगे, क्योंकि बाइंग के मार्केट में टाइमिंग करना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट होता है, क्योंकि सेलिंग फास्ट हो जाता है तो एक बार ट्रेड मिल गया बैठ जाते हैं, लेकिन बाइंग मार्केट थोड़ा सा स्लो एंड स्टडी जाता है। तो मेक श्योर कल अगर गैप अप खुला तो मेरे लिए स्टिल पॉजिटिव है, और 41,200 ये लेवल पे खुला तो हो सकता है कल के दिन हम लोग को बड़ा मार्केट देखने के लिए मिल जाए, क्योंकि बहुत अच्छा प्राइस एक्शन बनाया है। मैं बस एक ही लेवल पे नेगेटिव हूँ, अगर मार्केट 43,900 या 43,800 ये लेवल पे अगर खुला तो मैं नेगेटिव हूँ। अगर 44,000 के आसपास खुलता है तो भी स्लाइटली पॉजिटिव रहेंगे, लेकिन बाइंग तब करेंगे जब ये 44,100 क्रॉस करे। अ, 44,000 खुला तो इमीडिएटली ट्रेड नहीं लेना है, वेट करेंगे, 44,100 क्रॉस करने के बाद ट्रेड करेंगे। अगर 100-200 पॉइंट ऊपर खुल गया, 100-150 पॉइंट ऊपर खुल गया तो हो सकता है कि नहीं कल बाइंग मार्केट मिल जाए। आई होप ये पॉइंट सारे समझ में आ रहे होंगे। हिट द लाइक बटन अगर आपको ये सारे पॉइंट समझ में आ रहे होंगे, क्योंकि ये सारे पॉइंट आपको काम आने वाले हैं। अभी अगर आप लोग देखोगे यहाँ पे nifty मार्केट सिमिलर, यहाँ पे सेलिंग आया समवेयर अराउंड इस लेवल पे कहीं पे सेलिंग एक्टिवेट हुआ है forty eighteen thousand five seventy five से लेकर सिक्स हंड्रेड रेंज में सेलिंग आया, मार्केट ऊपर गया, फिर नया लो लगाया, फिर ऊपर गया, यहाँ पे वॉलेटिलिटी कंटिन्यू रही। तो eighteen thousand five seventy से लेकर सिक्स हंड्रेड एक बाइंग एरिया है। तो कल अगर गैप अप खुलता है फाइव फिफ्टी या फाइव सेवेंटी फाइव, ये जोन के आसपास अगर खुलता है तो ये जोन क्रॉस करते ही साथ हम लोग प्लान कर सकते हैं, पच्चीस तीस रुपये स्टॉप लॉस होना चाहिए और हम लोग का टारगेट 700 या 675 के आसपास होना चाहिए, क्योंकि ये स्विंग बहुत टाइम टेस्ट हो चुके हैं, तो इसके आसपास अगर क्लोजिंग देना नहीं चाहिए। अगर मार्केट स्ट्रॉन्ग है तो इसके आसपास निकल जाना चाहिए। तो दैट मीन्स कल के लिए थोड़ा सा टारगेट मैं बड़ा रख रहा हूँ, सो दैट क्या होगा, भले ऐसे हिट होगा चलेगा, कोई इशू नहीं, फिर से रेंज के अंदर ही रहेगा, फिर हम लोग नेक्स्ट डे ट्रेड कर सकते हैं। लेकिन कल अगर क्रॉस कर रहा है, एक रेंज से अगर निकल रहा है, हो सकता है कि नहीं बड़ा ट्रेंड आप मिस कर दो, इट्स ऑलवेज बेटर थोड़ा सा ज़्यादा टाइम के लिए वेट कर सकते हैं, भले लॉस होगा चलेगा, या फिर आप ट्रेल कर सकते हो। अभी सेलिंग कहाँ पे प्लान हो सकता है, सेलिंग समय अराउंड 18,500 के नीचे कुछ क्वांटिटी, उसके बाद 475 के, तो समय अराउंड अगर मार्केट खुलता है समय अराउंड 18,520 या 550 इसी लेवल के आसपास कहीं पे खुले, फिर 500 ब्रेक कर रहा है तभी सेल करना, अदरवाइज सेल मत करना, क्योंकि 550 से 575 या 600 ये बुलिश एरिया होने वाला है। अगर इस एरिया में कहीं पे खुलता है तो ये सारे इतने स्विंग लगे हैं, उसके ऊपर अगर खुल गया तो हो सकता है यहाँ पे पॉजिटिव बना के फिर ये निकल जाए। तो कल अगर गैप अप खुला तो मैं थोड़ा सा बुलिश हूँ, अगर फ्लैट खुले या गैप डाउन खुले तो हम लोग नेगेटिव के लिए प्लान करेंगे। प्लान सिंपल हो चुका है। कल अगर और कुछ खुलता है, लेट से बहुत बड़ा गैप अप खुलता है 700 के आसपास, तो हम लोग के पास और ट्रेड नहीं है। अगर बहुत बड़ा गैप डाउन खुलता है 400 के आसपास, तब प्राइस एक्शन ही बचता है। इंट्राडे के अंदर स्मॉल स्मॉल क्वांटिटी में हम लोग प्राइस एक्शन में ट्रेड करेंगे। आई होप ये पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अभी हम लोग स्टॉक देख लेते हैं। पहला स्टॉक है एटिएंट, थोड़ा सा एक बड़ा मोमेंटम करने के बाद फिर से एक साइडवेज हो गया। यहाँ पे बहुत बड़ा वॉल्यूम जनरेट हुआ, बहुत टाइम तक ट्रेड नहीं हुआ था, मोमेंटम किया, उसके बाद फिर पुल बैक हुआ, बड़ा कैंडल के बाद एक सेलिंग आया, उसके बाद हॉल्ट कर रहा है। अभी करंट लेवल पे कहीं पे ये जा नहीं पा रहा है। अगर ये ब्रेकडाउन करता है और एक बार तब सेलिंग आ सकता है, 2400 फिर से टेस्ट कर सकता है। लेकिन अगर ये गैप अप खुल जाता है 2455 के ऊपर कहीं पे खुलता है, इग्नोर कर देना है, क्योंकि हो सकता है यहाँ से फिर बुलिश कैंडल बना दे। लेकिन प्राइस थोड़ा सा नेगेटिव दिख रहा है एडेंट के अंदर, तो इसको हम लोग प्लान कर सकते हैं। 2440 के नीचे स्टॉप लॉस दस रुपये का होना चाहिए, वन इस टू टू मिनिमम हम लोग का इसमें टारगेट रहेगा। हो सकता है 24 अगर ब्रेक करे तो ये गैप फिल करने भी आ जाए तो एक बड़ा टारगेट भी मिल सकता है। नेक्स्ट स्टॉक है बीपीसीएल। अगर आप लोग देखोगे सिमिलर लेवल पे कंटिन्यूसली ट्रेड कर रहा है, एक ही जगह पे ये ट्रेड कर रहा है, तो अगर इसके नीचे निकलता है, यहाँ पे सेलिंग था, यहाँ पे प्राइस एक्शन बना रहा है, इस एरिया में सेलिंग कंटिन्यूसली आ रहा है। अगर कल फिर से नीचे आता है तो एक सेलिंग का प्रेशर आ सकता है, 356 एक नया लो लगा सकता है, तो एक अच्छे लेवल पे 558 के आसपास हम लोग इसको ट्रेड कर सकते हैं। दो से तीन रुपये स्टॉप लॉस होना चाहिए, वन इस टू हम लोग का टारगेट रहेगा। सेकंड कैंडल को इग्नोर करना, फर्स्ट कैंडल इसी को ही हम लोग फोकस करेंगे। तो नेक्स्ट स्टॉक है मदरसन। अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे इतना अच्छा मोमेंटम था, कंटिन्यूसली मोमेंटम था, ये फर्स्ट टाइम पुल बैक हुआ है, नीचे की तरफ आया है। फर्स्ट पुल बैक में कभी मैं सेल नहीं करता, ये एक अच्छा बुलिश पैटर्न यहाँ पे बनाया है, मार्केट नीचे आया, पॉज लिया है, तो इसके ऊपर अगर निकलता है तो ये ट्राई करेगा नया स्विंग बनाने के लिए। तो 80.50 के आसपास हम लोग इसको प्लान कर सकते हैं, एक रुपया स्टॉप लॉस होना चाहिए, वन इस टू मिनिमम हम लोग का टारगेट रहेगा। नेक्स्ट स्टॉक है इंडिगो। अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे एक अच्छे लेवल पे दिख रहा है, आपको दिख रहा होगा मंथली चार्ट में भी बहुत अच्छा दिख रहा है, यहाँ से कंटिन्यूसली तीन मंथ में मोमेंटम हो चुका है, तो इस एरिया पे रेजिस्टेंस था, हो सकता है 2600 जाने के बाद थोड़ा सा रेस्ट ले। और जितने लोग अभी इन्वेस्टिंग के लिए प्लान कर रहे हैं, स्टॉप लॉस थोड़ा सा दूर रहेगा 2000 के आसपास, क्योंकि इस लेवल पे हो सकता है कि नहीं 25 या 26 आने के बाद थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग आए और यहाँ पे टाइम स्पेंड करे, उसके बाद मूव करे, लेकिन बहुत अच्छा स्टॉक दिख रहा है। तो चलिए हम लोग 15 मिनट्स में देखते हैं कहाँ पे एग्जैक्टली, डेली चार्ट्स में देखते हैं कहाँ पे एग्जैक्टली इसको ट्रेड करना है। यहाँ पे अगर हम लोग देखेंगे समवेयर अराउंड 2385 के आसपास ये ट्रेड कर रहा है, 2400 राउंड लेवल है, इसके ऊपर मूव कर रहा है तो बड़ा मोमेंटम आ सकता है। 2390 के ऊपर हम लोग प्लान कर सकते हैं, दस रुपये स्टॉप लॉस होना चाहिए, वन इस टू मिनिमम हम लोग का टारगेट रहेगा। आई होप ये सारे पॉइंट आप लोगों को समझ में आ रहे होंगे। वीडियो चलो लाइक है फ्रेंड्स, अभी के लिए इतना ही, थैंक यू.